केमचो विद्यार्थी मित्रों, आजी आपने तोरण साथ विशा हिंदी प्रथम शत्रमा काविया पांच बणिसु हिंदी देश के निवासी विवित्ता में एकता हमारे देश की विशेश्ता है, साथ ही विकास और शक्ति की परिचायक भी है मानविय एवं प्राकरुतिक विवित्ताव पौने पर भी उसमें अबिन्न एक सुत्रता है विपिननात रश्टान तो द्वारा इस कावे में भारत की भव्यता एवं दिव्यता का गान किया गया है हिंद इतले हिंदूस्तान अपड़ो हिंदूस्तान देश, निवासी इले रहने वाला पहला तो भारत एक निराला देश है, यहां अनेक जातिया, धर्मों और पासाओं के लोग रहते हैं यहां प्राकृतिक के भी अलग-अलग रूप पाए जाते हैं इतनी वीवीता के बावजुद यहां एकता है, यहां सब लोग हिल मिलकर रहते हैं इस कविता में हमारे देश की निरालेपन बताया है हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रूप रंग वेश भासा चाहे अनेक है पारत देश में रहने वाले सभी लोग एक है, इनमें रूप, रंग, पहलनावा और भासाई बले ही अलग-अलग है कि आपड़ा हिंदूस्तान मा जे रहवा वालाचे हिंद देश मा रहवा वालाबद दा निवासी एकज छें कि हम सभी लोग एक है, अमें बदा एकज छी है चाहे नो रूप, रंग, वेश भले, अलग, होई, पड़न तो अमें बदा लोगों के वाज छी है बेला, गुलाव, जुही, चमपा, चमेली प्यारे प्यारे फूल गुंते माला में एक है बेला, मुगरा, जुही, चमपा, चमेली आदी फूल अलग-अलग होते है परन्तु ए प्यारे प्यारे फूल माला में गुंतने पर एक बन जाते है इसी तरह अलग-अलग होकर भी सारे भारतवासी एक है के मोगरो, गुलाब, जुही, चमपो, चमेली वगरे फुलो जुदा-जुदा होय छे परन्तु आ प्यारा-प्यारा फुलो दोरामा मारा रुपे गुन्थाई ने एक बनी जाय छे एविज रिती जुदा-जुदा होवा छता पन सव अमें बदा परतवासी एक छी है कोयल की कुक-कुक न्यारी, पपी हे की टेर प्यारी, गार रही तराना बुल-बुल, राग मगर एक है कोयल की बोली निराली होती है, पपी हे की बोली में अपनी मिठास होती है बुल बुल का गित भी अलग तरह का होता है इन सब पक्षियों के घाने भले ही अलग अलग हो पर उनका राग एक है इसी तरह अलग अलग बोली और भासाओ बोलने वाले भारत वाशियों की आवाज भी एक होती है के कोईलनों टवको अनोख हो होय छे पपी हाने बोली अलग होय छे बुल बुल पण निरालू होय छे पपी हा एलेक पंचिनों नाम छे पपी है एले पपी हा एक पक्षी छे एक पक्षिनों ते नाम छे आ पक्षियों ना गित बले बिन्न बिन्न होय परन्तो तेमना गित नो राग एकज होय छे एवेज रिते बिन्न बिन्न बोली अने भाशा वोलनारा भरत वाष्यो ना स्वरपन एकज होई छे गंगा, यमुना, भ्रह्मपुत्र, कुरुष्णा, कावेरी, जा के मिल गई सागर में कोई सब एक है आप अधि नदिना नाम छे गंगा, यमुना, भरह्मपुत्र, कृष्ण, कावेरी अलग-अलग नदिया है मगन सागर में मिलकर वे एक हो जाती है इसी तर देश प्रेम सभी भारतवाश्यों को एक बना देता है गंगा, जमना, ब्रह्म पुत्र, कृष्ण, काविरी आप बद्धी नदियो जुदी जुदी छे प्रंतु के सागण मा जैनेते एक स्थाई जाय छे एवीज रीते देश प्रेम मा सव भारतवाशियों ने एकज बनावी दे छे धर्म है अनेक जिनका सार वही है पंद है निराले सबकी मंजिल तो एक है धर्म अनेक है पर उनका शार तत्व एक ही है सभी संप्रदय अलग-अलग विसेसा रत्ते है पर सबका दे एक ही है मनुष्य को उन्नत बनाना इसी तरह सभी भारतवाशियों का लक्ष एक ही है अपने देसकी उन्नती करना के धर्मों अनेक छे पर नतु तेमां जे सार तत्व एक है जे बधानोंमतलब एक सत्तव है धर्में एक अलग-अलग है पर बधा धर्मणोंमतलब क्यो है? संप्रदय बिन्न बिन्न होय जे obicत अलग-अलग होय पर दा संप्रदय परन्तों सवनों धेग एककज होये छे मनुष्य जीवन ने उन्नत बनाववू एवी जे लिते सव भारत वाष्यनों लक्स एककज छे के दिसनी उन्नती करवी काविय अपनों आनों जतु आ नोट बुक मां तमारीय काविय लखवानों छे निचे सब्दार्थ छे कुक कोयल की आवाज पपी हा एक पक्षी का नाम मैं तमने कई तुमें यह पपी हे तिया आवसे टेर पपी हे की पुकार तराना गेत पंत रास्ता निराला अनुठा मन्जिल तो देल अब ब्यास छे आपड़ों ये पाछोल प्रश्णा एक प्रश्णों के उत्तर लिखिए अईए प्रस्दा जरब तमारे आपपबाना छे अब यसमा प्रस्दा बेचे सब्दा पुँखडियों को उचीत करम में रख्कर वाग्य बनाईए अईया वाक्या पिला छे बदा आड़ा अबडा छे निवासी देश हम के भारत है तो अपको वाक्या बनावानों छे के हम भारत देश के निवासी है बे नमबर मां छे मदूर आवाज कोयल है की होती तो वाक्या बन से कोयल की आवाज मदूर होती है तरह नमबर मा फुलो हस्ते की चाहिए रहना तरह तरह आंसर आउसे फुलो की तरह हस्ते रहना चाहिए बहुत छे गोले के सब्दा चुनकर अर्थपुर्णा वाक्य बनाई गया आं अंदर जे सब्दा आपेला छे एमा थी वाक्य बनावानों छे उधरान आपेलू छे सोहन पढ़ रहा है यवान बीजा तमान अंदर थी वाक्य बनावाना छे उधरान तरीके रिनल पड रही है, मेगा पड रही है, हरेश पड रहा है, सोहन पड रहा है, और सोहन खेल रहा है आवेटे तमारे उदारं प्रमाणे फाक्के बनावाना छे, और ये काप्रश्णा त्रणमा काव्य पंक्तिनों भावार समझावानों छे, काव्य पंक्ति आपेले छे तमारे हिंद देश के निवासी सबी जन एक है, रूप रंग वेश बासा चाहे अनेक है, तेनों तमारे स समझावानों छे, बारस देश में रहने वाले लोग रंग रूप पहनावे और भासाएं बले ही अलग अलग हो, परन्तु वे सब लोग एक है, यहां रहने वाले सबी लोग की मात्रूबुमी बारत ही है, येनों आंसर छे, प्रस्ना चार छे, औरत और, लड़की के स्थान पर क्रमश, आदमी और लड़का, रखकर परीचेत फिर से लिखिये, यहां छे, औरत तापी होए, औरत और लड़की, यहने जग्या इसो लखानों छे, आदमी और लड़का, और तमारे आवाके बनावनों छे, एक लाइन समझाई समने, एक मोटी औरत जा रही थी, तो ए एक मोटा आदमी जा रहा था, पिछे पिछे एक लड़की चल रही थी, पिछे पिछे एक लड़का चल रहा था, लड़की छोटी और पतले थी, लड़का छोटा और पतला था, औरत को पता चला तो घुर कर बोली, आदमी को पता चला तो घुर कर बोला, ए लड़की, ए मेरे पीछे पीछे क्यों चल रही है मेरे पीछे पीछे क्यों चल रहा है लड़की भूले पंसे बोली तो लड़का भूले पंसे बोला मैं तो केवल छाओ के नीचे चल रही थी मैं तो केवल छाओ के नीचे चल रहा था आवे दिनों परिछे लखवानों छब्यस्मा और सामानाथी सब्दों का वाक्य में प्रोयोग कीजिए। उदरन तरीके अहां रही सु पहला तो पंथ। पंथ्रों सामानाथी सब्द थसे राह, रास्ता। तो एनों वाक्य बनावानूचे यहां पंथ सरल नहीं है। तो राह, मुझे नई राह मिल गई। रास्ता, यहां सिधा रास्ता है। एवेल ते तमारे आना सामानाथी सब्द लख्वानाचे। अने तमारे नोटबुक मां लख्वानाचे। अहीं आपड़ों पार्ट पुरो था चे, बभ्यास्वाद्या तमारे नोटबुक मां लख्वानूचे। झाल, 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 झाल